चिड़ावा से निकल रही है इस वक्त की सबसे बड़ी खबर। आपको बता दें कि कोविड को लेकर नगरपालिका प्रशासन लगातार दूसरे दिन भी एक्टिव नज़र आ रहा है। इसमें चिड़ावा उपखंड प्रशासन व चिड़ावा पुलिस का भी सहयोग देखने को मिल रहा है। नगरपालिका, चिड़ावा उपखंड प्रशासन, तहसील प्रशासन व चिड़ावा पुलिस प्रशासन साथ मिलकर चिड़ावा के सड़कों पर घूमते हुए नजर आए। आपको बता दें कि चिड़ावा नगर पालिका व चिड़ावा उपखंड प्रशासन ने चौवालीस सौ के चालान काटे गए हैं, जिनमें 11 चालान ये काटे गए हैं, उनमें चौवालीस सौ रुपये वसूल किए गए हैं। साथ ही नौ दुकानों को चिड़ावा में सीज किया गया है। ये सीज की कार्रवाई चिड़ावा नगर पालिका ईओ, चिड़ावा तहसीलदार व चिड़ावा पुलिस प्रशासन की मौजूदगी में ये कार्रवाई की गई है। आपको बता दें कि नगर पालिका की ओर से लगातार लोगों को जागरूक करने का अभियान चलाया जा रहा है तथा लोगों को मास्क लगाकर ज़रूरी काम होने पर ही घर से बाहर निकलने की अपील की जा रही है। साथ ही दुकानों को सीज कर कर चिड़ावा उपखंड प्रशासन ने उन लोगों को एक संदेश भी दिया है कि अगर आप कोविड की लड़ाई में लापरवाही बरतेंगे तो आप पर कार्रवाई हो सकती है। आपको एक बार फिर बता दें कि चौवालीस सौ रुपये के चालान काटे गए हैं और कुल 11 चालान ये काटे गए हैं जो बिना मास्क लगाकर घूम रहे थे। साथ ही नौ दुकानों को सीज कर दिया गया है। ये चिड़ावा शहर भर में ये कार्रवाई की गई है। चिड़ावा उपखंड प्रशासन आज पैदल सड़कों पर नजर आया तथा निरीक्षण करते हुए कोविड की जो गाइडलाइन जारी की गई है उसकी पालना करवाने के लिए वे घूमते हुए सड़कों पर नजर आए।